नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UP NHM ANM फार्मासिस्ट लैब टेक्नीशियन सेंटर अलॉटमेंट किस तरह पता चलेगा नियुक्ति पत्र में किसको कौन सा सेंटर मिला है? दलालों से एकदम रहें सावधान। छः दिन की डीवी में तीस प्रतिशत अभ्यर्थी ही शामिल। वेटिंग लिस्ट पास अभ्यर्थी को हंड्रेड परसेंट डीवी में मिलेगा मौका। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन शुरू हो चुके हैं और लगभग छः दिन बीत भी गए हैं। उस छः दिन का जो मैं आप लोग को आंकड़ा बता रहा हूँ, लगभग केवल जो है तीस प्रतिशत अभ्यर्थी ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पहुँच रहे हैं। मैटरनल हेल्थ एएनएम की बात कर रहा हूँ दोस्तों, मैटरनल हेल्थ में बहुत ज़्यादा सीटें खाली जा रही हैं, बहुत ज़्यादा सीटें खाली जा रही हैं। लगभग साठ से पैंसठ परसेंट सीटें मैटरनल हेल्थ की खाली जा रही हैं। बहुत दूर दूर जो है इनको जिला दे दिया गया है, जिसके कारण अभ्यर्थी कह रहे हैं कि सर दस बारह हज़ार रुपये में क्या होगा। और दूसरी बात यह है कि परमानेंट होगा नहीं, समान वेतन, समान कार्य समान वेतन नहीं होगा, इससे बढ़िया है परमानेंट की तैयारी की जाए। तो दोस्तों, और दूसरी बात ट्रांसफ़र का, उनका कहना कि पता नहीं ट्रांसफ़र होगा कि नहीं होगा, कब होगा, तमाम तरह की बातें हैं दोस्तों। बहुत लोगों को बहुत सी परेशानियां भी हैं, तो इसलिए वो डीवी कराने जा ही नहीं रहे हैं। और दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई दिक्कत नहीं हो रही है। आप सभी डॉक्यूमेंट ओरिजिनल लेकर वहां पर जाइए, ओरिजिनल वहां पर चेक किया जाएगा और दो सेट फोटोकॉपी जमा हो जाएगी, फिर ओरिजिनल आपको दे दिया जाएगा। बहुत से अभ्यर्थी कह रहे हैं सर दो दो तीन तीन जिले में जिला अलॉटमेंट कराया जाए। देखिए दोस्तों, आप दो से तीन जिला में अलॉटमेंट कराएंगे तो अगर आप एक ही जगह लेते हैं और दो जगह तो खाली चला जाएगा, उनको तो ये पता रहेगा कि यहाँ डीवी कराया गया है, तो वो सीट जो है भरते हुए भी खाली चली जाएगी, तो एक सीट बर्बाद हो जाएगी। अगर कोई भी अभ्यर्थी उस सीट पर नियुक्ति पाना चाहता है तो कम से कम उसके लिए खाली तो रहने दीजिए। आप डीवी ना कराइए, जिसमें आपको समझ में आता है उसी में आप डीवी कराइए, दो तीन चार प्रोग्राम में ना कराइए। और दोस्तों, अभी मैं वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थी को भी बताऊंगा, not short listed अभ्यर्थी वो भी बताऊंगा किस तरह पता चलेगा नियुक्ति पत्र में कौन सा सेंटर मिला है। देखिए दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा के आप चले आ रहे हैं, आपका मोबाइल नंबर उस प्रपत्र पर है, और जब डीवी करा रहे हैं तो वहाँ पे भी आपसे यही पूछा जा रहा है कि आप दो मोबाइल नंबर दीजिए, दो मोबाइल नंबर दिया जा रहा है और यही कहा जा रहा है कि आपको फ़ोन करके बताया जाएगा, सूचित किया जाएगा, जहाँ तक है कि 21-22 तारीख में नियुक्ति पत्र मिलेगा। तो दोस्तों, आप लोग परेशान ना हो। और सेंटर की बात है, देखिए दोस्तों, जब डीवी हो जाएगा तो डीवी के दौरान ही सेंटर अलॉटमेंट हो रहे हैं, लेकिन वो आपको बताया नहीं जाएगा, वो सीएमओ सर के माध्यम से सब कुछ हो रहा है वहाँ पे।
और अभी तक दोस्तों सुनने में ये त, यहाँ तक आ रहा है कि वहाँ पर जो है दलाल इर्द गिर्द घूम रहे हैं जहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है, और वो धीरे से चुपके से कह भी रहे हैं कि आप पचास हज़ार रुपये दीजिए, आपको नज़दीक का सेंटर दे दिया जाए। दोस्तों कौन सा नज़दीक का सेंटर आपको मिलेगा ये बताइए। जिनका होम डिस्ट्रिक्ट है बात उनकी अलग है। जब आप दो सौ ढाई सौ किलोमीटर दूर चले ही गए हैं तो आपको नज़दीक का कौन सा सेंटर दिया जाएगा ये बताइए। रूरल तो सभी को मिलना है, रूरल सभी को मिलना है जो अर्बन है, जैसे केवल एन यू एच एम वाले ही जो पोस्ट है वो अर्बन में है, तो अर्बन में है तो दोस्तों वो तो मिलना ही तय है। तो आप लोग दलाल के चक्कर में ना पड़िए। ये पचास हज़ार रुपये देना जो है बहुत बड़ी बात है दोस्तों आप लोगों के लिए, क्योंकि सैलरी बहुत कम है। दस बारह हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये में क्या होने वाला है इस महंगाई में, आप बताइए। और वो भी आपको लगभग जो है मान के चलिए कि नियर अबाउट आठ घंटे दस घंटे तक भी ड्यूटी करना पड़ेगा। अगर आप फील्ड में चले गए तो फील्ड का पूरा काम करके ही निकलना पड़ेगा आपको वहाँ से। फील्ड का जो क्लोजिंग होता है, फील्ड वर्क क्लोजिंग, उसको करके ही वहाँ से निकलना है। फिर दूसरे दिन वहाँ उस, उस एरिया में आपको नहीं जाना रहेगा, दूसरे एरिया में जाना रहेगा। तो इसलिए आप लोग एकदम दलालों से सावधान रहिए। दलालों को एक रुपये मत दीजिए, क्योंकि जो भी सेंटर हो अलॉट होगा वो सी एम ओ सर के माध्यम से ही अलॉट होगा। अब बात कर लेते हैं वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। आप लोग परेशान ना हो दोस्तों, फ्रेश लिस्ट जैसे ही क्लियर होगी उसके बाद आप लोगों का ही नंबर है। मैं बोल रहा हूँ आप लोग से कि सत्तर परसेंट सीटें खाली जा रही हैं, बहुत लोग परेशान हैं। अब दोस्तों जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अभ्यर्थी शॉर्ट लिस्ट हुए हैं उनका डीवी होने के बाद सेंटर अलॉट जो है दो से तीन दिन में हो जाएगा। फिर उसके बाद वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों को जो है शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, उनका डीवी होगा। फिर नॉट शॉर्ट लिस्टेड वाले जो अभ्यर्थी हैं, जो सीटें बचेंगी वो थर्ड वेटिंग लिस्ट में आने की संभावना है। तो आप लोग भी तैयारी रखिए। जो वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थी जितने हैं, बहुत से अभ्यर्थी कह रहे हैं सर इसके पहले भी कुछ साल पहले भी वेटिंग लिस्ट में नाम पड़ा था, पड़ा का पड़ा रह गया लेकिन हुआ नहीं। दोस्तों कुछ साल पहले की क्या प्रक्रिया थी, अब की क्या प्रक्रिया है। तब एन एच एम करा रहा था, अब की बार जो है कोई एजेंसी करा रही है। उससे कहा गया है कि आप हमें हंड्रेड परसेंट जो है सीट फुल करके दीजिए। तो उसका काम है कि वो जो है पास हुए अभ्यर्थी तक भी जो है वह शॉर्ट लिस्ट करेगा, क्योंकि पूरी सीटें भरने का अनुमान है। तो दोस्तों ये अब, अब जो अपडेट थी मैं आप लोग को बताया हूँ। आप लोग जो है डीवी कराइए, कहीं भी मिल रहा है दोस्तों कराइए। मैं तो ये कहूँगा क्योंकि इसका फ़ायदा आपको जब परमानेंट वैकेंसी आएगी अस्थाई वैकेंसी आएगी उसमें आपको देखने को मिलेगा। जब एक नंबर दो नंबर अगर आपके कम रहेंगे तो यही अनुभव आपका वहाँ पर काम करेगा। बहुत से अभ्यर्थी कह रहे हैं सर कोविड का जो अनुभव प्रमाण पत्र है वो देखिए दोस्तों, कोविड वाला जो होता है वह अगर आप लगाए हैं, अगर उसके माध्यम से आप सिलेक्ट हुए हैं तो ज़रूर उसको लगाइएगा, क्योंकि कोविड अनुभव प्रमाण पत्र से बहुत से अभ्यर्थी जो है सिलेक्ट हुए हैं। तो दोस्तों ये रही बहुत बड़ी बात। और म्यूचुअल ट्रांसफ़र होता रहता है। आप लोग जो है म्यूचुअल के लिए वहाँ पर जब जाइए तो आप लोग भी ग्रुप बना लीजिए, जैसे हर ज़िले का ग्रुप होता है, व्हाट्सएप ग्रुप बना लीजिए। और उसके बाद बनाने के बाद आप लोग उसमें पूछ सकते हैं कि कौन जो है किस ज़िले से है। बहुत से अभ्यर्थी हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट के माध्यम से पूछ रहे हैं कि कोई अगर अंबेडकर नगर का है और जो कोई अगर बलरामपुर का है और उसका जैसे अंबेडकर नगर में सिलेक्शन हुआ है और अंबेडकर नगर वाला बलरामपुर है, अगर ये लोग इर्द अपना जो है सीट जो है मतलब बदलना चाहते हैं, मतलब म्यूचुअल ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं तो कराएँ। तो दोस्तों इस तरह के कई कमेंट हमारे यूट्यूब चैनल पे हैं, तो आप भी जो है डाल सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पे जो है बहुत सारे अभ्यर्थी जो है जुड़े हुए हैं, आप ही लोग के जो है आप ही बहनें सब जुड़ी हुई हैं। कमेंट के माध्यम से पूछा करिए, इससे आपका फ़ायदा होगा। अगर मान लीजिए आप जो है अंबेडकर नगर के हैं, आपका बलरामपुर हुआ है और वो बलरामपुर की हैं, आपका उनका अंबेडकर नगर में हुआ है, तो आपको उनसे जो है जो है सीट ट्रांसफ़र वाला जो है वह मैटर कराने में आसानी रहेगा। तो इस तरह से आप कमेंट के माध्यम से पूछिए, जो भी अभ्यर्थी होंगे ज़रूर आपको जो है रिप्लाई देंगे। और इसके साथ में दोस्तों दलालों से एकदम दूर रहिएगा, इसमें दलालों से का कोई जो है दाल नहीं गल रहा है। तो आप लोग जैसे अभी तक फ्रेश सब कुछ होता आया है और आप लोग एक रुपये कहीं किसी को नहीं दिए हैं, तो ऐसे दलाल को एक रुपये भी मत दीजिएगा, क्योंकि अब आप अपने फाइनल पड़ाव पर हैं, फाइनल जो है एकदम अंतिम चरण में है। इसलिए दोस्तों आप एकदम यह गलती ना करिएगा। और सेंटर अलॉटमेंट आपका 21 फरवरी के लगभग में आपको देखने को मिलेगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर करिएगा। स्टाफ नर्स का जिला आवंटन लिस्ट 20 फरवरी के इर्द गिर्द आपको देखने को मिलने वाली है। जिला आवंटन स्टाफ नर्स का शुरू जो है जैसे ही आएगा उसके बाद इन लोगों का भी डीवी इसी प्रोसेस से होगा जैसे एएनएम लैब टेक्नीशियन फार्मासिस्ट का हो रहा है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर नए तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और एक लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।